हेलो दोस्तों, this is Anurag Jha and you are watching Knowledge Provider. दोस्तों आज जो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे इकोनॉमिक्स के कुछ वैसे क्वेश्चंस जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको, ठीक है। और इसको जो सिंपली एक बार देख जाना है ना, तो यहाँ पे देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है, है ना। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है, श्रम जो है उत्पत्ति का साधन नहीं है। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था का केंद्रीय समस्या कौन सी होती है? तो क्या उत्पादन हो, कैसे उत्पादन हो, उत्पादित वस्तु का वितरण कैसे हो, है ना। तो ये सभी जो है केंद्रीय समस्या होती है अर्थव्यवस्था की, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान होता है और कभी आदर्श विज्ञान, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये लाइन कहा किसने था, ये सवाल उठता है यहाँ पे। तो ये लाइन जो है पीगू ने कहा था, ठीक है, पीगू याद रखिएगा आप लोग। पीगू ने क्या कहा था, अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान होता है और कभी आदर्श विज्ञान, है ना। और ये कौन थे, ठीक है, तो ये क्लासिकल अर्थशास्त्री थे, है ना। उसके चार नंबर क्वेश्चन है, निम्न अर्थशास्त्री में कौन कल्याणवादी विचारधारा के नहीं है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि पीगू जो है सही आंसर है इसका। यानी कि याद रखना है कि पीगू ने अर्थशास्त्र के बारे में क्या परिभाषा दिया था, तो अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान और कभी आदर्श विज्ञान होता है, और ये जो है कल्याणवादी विचारधारा के बिल्कुल नहीं थे, ठीक है। ये दो चीज़ पीगू के बारे में याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देख लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको कुछ सजेशन देना चाहता हूँ, जितने भी आपके अर्थशास्त्री हैं उनके उनके स्टेटमेंट को एक बार आप लोग निश्चित तौर से देख लीजिएगा, है ना। जो भी आपके पास बुक हो या फिर कोई भी गेस्ट पेपर हो तो उसमें देख लीजिएगा, क्योंकि एक आध स्टेटमेंट तो निश्चित रूप से पूछेगा ही आपसे, है ना। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपयोगिता का क्रमवाचक सिद्धांत निम्न में से किसने प्रस्तुत किया था, है ना। तो यहाँ पे जो हिक्स और एलन जो, जो है प्रस्तुत किए थे, है ना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता क्या होती है, है ना। तो यहाँ पे ऋणात्मक हो जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा, कुल उपयोगिता अधिकतम होगी तो सीमांत उपयोगिता क्या हो जाएगी, ऋणात्मक हो जाएगी। चलिए, यानी कि एक दूसरे का उल्टा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, समसीमांत उपयोगिता नियम का दूसरा नाम क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, प्रतिस्थापन का नियम। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीमत या बजट रेखा की ढाल क्या होती है? तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, minus P X by P Y, ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग में संकुचन कब होता है? तो संकुचन मतलब कमी, ठीक है, कब होता है? तो जब कीमत बढ़ती है और मांग घटने लगती है, है ना, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग की लोच मापने के लिए प्रतिशत या अनुपातिक रीति का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये जो फ्लक्स साहब किए थे, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि मूल्य में 40% परिवर्तन के फलस्वरूप वस्तु की मांग 60% में मांग में 60% परिवर्तन होता है तो यह मांग की कीमत लोच क्या होगी? ठीक है, तो यहाँ पे B option minus one point five, ठीक है, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घकालिक उत्पादन फलन का संबंध निम्न में से किससे है, है ना? तो यहाँ पे पैमाने के प्रतिफल का नियम से, है ना, सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पकालीन उत्पादन की दशा में एक विवेकशील उत्पादन उत्पादक किस अवस्था में उत्पादन करना पसंद करेगा, है ना? तो यहाँ पे तृतीय अवस्था में, है ना, तृतीय अवस्था में जो है सही आंसर आपका सी हो जाएगा। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौद्रिक लागत में निम्नलिखित में किससे सम्मिलित किया जाता है? यानी कि फिर से एक बार क्वेश्चन सुन लीजिए यहाँ पे, मौद्रिक लागत में निम्नलिखित में किससे सम्मिलित किया जाता है? तो यहाँ पे अव्यक्त लागत, ठीक है, मैं क्वेश्चन वही रिपीट करता हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट में भी कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औसत परिवर्तनशील लागत क्या है? ठीक है, तो यहाँ पे फार्मूला पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, कुल परिवर्तनशील लागत, ठीक है, भागा उत्पादन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग सोलह नंबर। सोलह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे क्या कर रहा है कि फर्म का लाभ निम्नलिखित में से किस शर्त को पूरा करने पर अधिकतम होगा? ठीक है, फर्म का लाभ निम्नलिखित में से किस शर्त को पूरा करने पर अधिकतम हो जाएगा? तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सीमांत आगम इक्वल टू सीमांत लागत। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित चित्र क्या प्रदर्शित करता है? तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, पूर्ति का विस्तार, है ना, पूर्ति का विस्तार। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्ति का लोच क्या है जब E eight equal to zero हो जाए, ठीक है, ई एस यहाँ पे है, ठीक है, तो क्या क्या हो जाएगा, पूर्ति का लोच क्या होगा यहाँ पे पूछ रहा है, तो आपका पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति हो जाएगा, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, E S equal to zero, याद रखिएगा ये चीज़। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिश कीजिए कि साथ में याद होता जाए, है ना। उसके उसके बाद है कि किस बाजार में फर्म का स्वतंत्र प्रवेश या बहिर्गमन होता है, या फिर से सुनिए, किस बाजार में फर्म का स्वतंत्र प्रवेश तथा बहिर्गमन होता है? तो यहाँ पे सही आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, निम्न में कौन सा संबंध जो है सही संबंध है, ठीक है, तो यहाँ पे स-, आ, दोनों ही संबंध जो है सही हो जाएगा, सीमांत आगम इक्वल टू औसत आगम E minus one by E, ठीक है, या फिर कुल आगम इक्वल टू सीमांत आगम E minus one by E, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट फार्मूला भी पूछ सकता है आपसे, हालांकि इसका चांस कम है लेकिन इसको फिर भी आप लोग फार्मूला याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए उसके बाद देख लेते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन। यहाँ पे है निम्न में से कौन एकाधिकार की विशेषता नहीं है, ठीक है, एकाधिकार की विशेषता नहीं है। तो यहाँ पे जो सही आंसर आपका बी हो जाएगा, निकट स्थापन का अभाव। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है किस बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है, किस बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है। तो यहाँ पे जो सही आंसर आपका डी हो जाएगा, एकाधिकारी प्रतियोगिता, है ना। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने कीमत निर्धारण प्रक्रिया में समय तत्व का विचार प्रस्तुत किया, ठीक है, किसने कीमत निर्धारण प्रक्रिया में समय तत्व का विचार प्रस्तुत किया। तो यहाँ जे के मेहता यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो गया। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है बाजार मूल्य का संबंध निम्नलिखित में से किससे है, ठीक है, बाजार मूल्य का संबंध निम्नलिखित में से किससे है। तो यहाँ पे जो सामान्य मूल्य से हो जाएगा, ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही हो गया। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अस्थायी पूंजी का उपभोग क्या है, अस्थायी पूंजी का उपभोग क्या है। तो यहाँ पे पूंजी निर्माण, ये जो है सही आंसर हो जाएगा। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है घिसावट व्यय किस में सम्मिलित रहता है, घिसावट व्यय किसमें सम्मिलित रहता है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा, N N P M P, ठीक है, एन एन पी एम पी, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों को। बी जी डी पी वगैरह जो है आप सभी एक बार निश्चित रूप से देख जाइएगा। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है द्वितीय क्षेत्र में निम्नांकित में से कौन सी सेवाएँ सम्मिलित हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, व्यापार। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित किया जाता है, ठीक है, राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित किया जाता है। तो यहाँ पे जो हस्तांतरण हस्तांतरण भुगतान हो जाएगा, ठीक है, हस्तांतरण भुगतान को सम्मिलित किया जाता है राष्ट्रीय आय में। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस के अनुसार मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर समस्त अर्थ विज्ञान चक्कर लगाता है। तो यहाँ रॉबर्टसन के द्वारा, ठीक है, बी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। उसके मैंने निश्चित तौर से कहा है कि सारे अर्थशास्त्री का एक बार स्टेटमेंट निश्चित रूप से देख जाइएगा आप लोग, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, हो सकता है एक नहीं दो तीन भी पूछ ले, है ना। उसके बाद है मुद्रा के स्थैतिक तथा गणितात्मक कार्यों का विभाजन किसने किया, ठीक है, तो यहाँ पे जो पॉल एजिंग ने किया था, ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन। इकतीस नंबर क्वेश्चन है साख गुणांक क्या है। तो साख गुणांक जो है नगद गुने एक बट्टा नगद कोष अनुपात हो जाएगा, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यावसायिक बैंक के प्रमुख कार्य क्या है। तो व्यावसायिक बैंक का जो है देखिए प्रमुख कार्य क्या है, ग्राहकों से जो जमा स्वीकार करना और ग्राहकों को जो है कर्ज लोन देना, है ना, तो यानी कि डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे निम्न में से किसका संबंध बैंकिंग सुधार से है, है ना। तो यहाँ पे जो है उन्नीस देख लीजिए आप, उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति आई थी, ठीक है, और नरसिंह समिति के द्वारा, ठीक है, ये दोनों जो है बैंकिंग सुधार नियम से जो संबंधित है, ये दोनों चीज़ याद रखिएगा। चलिए।
उसके बाद देख लेते हैं चौंतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ष भारत में चौदह बड़े अनुसूचित व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो यहाँ पे जो है उन्नीस सौ उनहत्तर हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, निवेश के निर्धारक घटक कौन से हैं? निवेश के निर्धारक घटक कौन से हैं? तो यहाँ पे जो है पूंजी का सीमांत क्षमता, ठीक है, और ब्याज दर, ठीक है, ये दोनों हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन हमारा सही हो गया। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर सीमांत उपभोग प्रवृत्ति 0.5 है तो गुणांक के क्या होगा? ठीक है, गुणांक के क्या होगा? तो यहाँ पे जो है जीरो हो जाएगा, ठीक है, ये याद रखना है। वीवीआई क्वेश्चन है ये छत्तीस नंबर आपके लिए, तो इसको ट्रिपल स्टार हम लोग यहाँ पे लगा देंगे। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीन्स के अर्थव्यवस्था में न्यून मांग की दशा को निम्नलिखित में से किसे नाम से, किस नाम से जो है पुकारा जाता है? कीन्स की अर्थव्यवस्था के न्यून मांग को, तो यहाँ पे जो है अपूर्ण रोजगार संतुलन, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा सही हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं यहाँ पे, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति निम्न में से कौन है? सीमांत उपभोग प्रवृत्ति निम्न में से कौन सा है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो गया, delta Y by delta C. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणात्मक साख नियंत्रण के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है, है ना? तो यहाँ पे उपयुक्त सभी हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अप्रत्यक्ष कर है? ठीक है, तो यहाँ पे जो उत्पादक शुल्क जो है अप्रत्यक्ष कर होता है, ठीक। चलिए उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे व्यय जो सरकार के लिए किसी परिसंपत्ति का सृजन नहीं करते हैं क्या है? ठीक है, तो यहाँ पे राजस्व व्यय हो जाएगा, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद बयालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन राजकोषीय घाटे से होने वाला खतरा है? तो यहाँ पे अब आपका जो है अस्फीतिकारी दबाव, ठीक है, अस्फीतिकारी दबाव जिसको इन्फ्लेशन वगैरह बोलते हैं। चलिए उसके बाद देख लेते हैं तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सरकार द्वारा उदाहरण लेने के का, उधार लेने के कारण, ठीक है, माफ कीजिए यहाँ पे उधार लेने के कारण जो है कारणों की ओर ध्यान आकर्षित करता है। तो एक बार फिर से पढ़ लेते हैं थोड़ी सी, निम्न में से कौन सरकार द्वारा उधार लेने के कारणों को की ओर जो है ध्यान देने को आकर्षित करता है? तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा राजस्व घाटा, ठीक है, सी आंसर जो हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, चौवालीस नंबर यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन प्राथमिक घाटे का सही माप है? प्राथमिक घाटे का सही माप है, तो राजकोषीय घाटे घाटा माइनस ब्याज का भुगतान, यानी कि सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, बजट निम्न में से कौन सा शब्द है? ठीक है, बजट निम्न में से कौन सा शब्द है? तो ये एक लैटिन शब्द है, ठीक है, ये मेनली आपका ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जो है आपका बजट ब्रिटेन से आया है, ठीक है, इसको लेटिन शब्द यहाँ पे मानिए। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भुगतान शेष की परिभाषा किसने दी? निम्नलिखित में से भुगतान शेष की परिभाषा किसने दी? तो यहाँ पे मार्शल ने दिया था, ठीक है, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए उसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, भुगतान के अंतर्गत निम्न में से कौन सी मदें सम्मिलित हैं? ठीक है, भुगतान शेष के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी मदें सम्मिलित हैं? तो यहाँ पे अदृश्य मदें, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। उसके अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, भुगतान संतुलन की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? तो यहाँ उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी कि क्रमबद्ध रेखा रिकॉर्ड, निश्चित समय अवधि और व्यापकता, सभी जो है भुगतान संतुलन के लिए आवश्यक चीज़ें हैं, ठीक है, ये इसको याद रखना है। उसके बाद चलिए देख लेते हैं उनचास नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। तो उनचास नंबर कह रहा है, देख लेते हैं, पूंजी खाते के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है? ठीक है, तो पूंजी खाते के अंतर्गत जो है यहाँ देख लीजिए आप लोग, सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, एक पक्षीय अंतरण और निजी सौदे दोनों जो है पूंजी खाते के अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं, है ना। उसके बाद है पचास नंबर और लास्ट क्वेश्चन आपका। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कीजिएगा, ठीक है, और आप अपने दोस्तों लोगों को जो है शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद है यहाँ पे पचास नंबर क्वेश्चन, व्यापार संतुलन का अर्थ क्या है? ठीक है, तो यहाँ पे जो सही आंसर पूंजी का लेन देन, ठीक है, व्यापार संतुलन का अर्थ क्या है, पूंजी का लेन देन, ठीक है, सही टाइम पे हो जाए तो बहुत बेहतरीन हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। वैसे इस क्वेश्चन को आप लोग देखिएगा, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर ए हो गया। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में आप लोगों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।